हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Sushma ki rasoi में। और आज मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया chilli chicken की रेसिपी शेयर करूंगी। और अगर आपके घर पार्टी है तो इसे आप स्नैक्स के तौर पर बनाकर खाना पसंद कर सकते हो। और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चलो देर ना करते हुए इसे बनाना भी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने आधा किलो चिकन लिया है, जिसे मैंने अच्छी तरह से धोकर एक बाउल में निकाल लिया है। और कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच डालेंगे हम इसमें नमक और साथ में डालेंगे एक चम्मच देगी लाल मिर्च कलर लाने के लिए। ये तीखी वाली लाल मिर्च नहीं है हमारी। और डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और डालेंगे एक चम्मच मैदा। और डालेंगे एक चम्मच अरारोट क्रिस्पी बनाने के लिए थोड़े से बाहर से हम। और इसमें ऐड करेंगे हम एक एग और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें चिल्ली फ्लेक्स और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और आधा घंटे के लिए हम इसे रेस्ट के लिए रखेंगे। आधा घंटा हमारा हो चुका है, चलो हम इसे देख लेते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से हमारे मसाले चिकन के ऊपर से कोट हो चुके हैं। और इसे बनाने के लिए अब लेंगे हम कुछ मसाले। और इसे बनाने के लिए मैंने कुछ मसाले लिए। मैं थोड़ा सा लहसुन लिया है कटा हुआ, थोड़ा सा अदरक कटा हुआ, दो से तीन हरी मिर्च कटी हुई, एक शिमला मिर्च कटी हुई और दो से प्याज कटी हुई लिए हैं। और हम एक कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच हमने तेल लिया है और इसे हम अच्छी तरह से गर्म करेंगे। तेल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, अब इसे हम करेंगे फ्राई। एक एक करके पीस हम आराम आराम से डाल लेंगे। तेल को हमने पहले हाई पे गर्म किया था, अब मीडियम पर हम इसे फ्राई करेंगे। मीडियम फ्लेम पर एक बार में हम चार से पाँच पीस फ्राई करेंगे और इसे हम मीडियम ही लो पर फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक अच्छी तरह से ये हमारे कुक हो जाए। ये हमने एक पीस और ऐड कर दिया है क्योंकि जगह थी हमारे बर्तन में। हम अब इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। पाँच से छः पीस हमारे फ्राई एक बार में आराम से हो जाएंगे। अल्ट पलट के हम इसे फ्राई करेंगे। और इस तरह से हमने चार से पाँच मिनट हमारे हो चुके हैं इसे फ्राई करते को धीमी आंच पर। अब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे। और ये देखिए हमारे कितनी अच्छी तरह से पीस गोल्डन लाल होकर फ्राई हो चुके हैं।
और इसी तरह से बाकी बचे पीस भी हम फ्राई करके ले लेंगे। सभी पीस हमने फ्राई करके एक प्लेट में निकाल लिया। अब इसे हम लगाएँगे तड़का। एक कढ़ाई में हमने तेल लिया है, कुकिंग ऑयल एक बड़ा चम्मच, और डालेंगे लहसुन बारीक कटा हुआ। तेल हमारा गर्म हो चुका था। और इसमें अब डालेंगे अदरक क्रश किया हुआ। और इसे हम एक मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे और साथ में डालेंगे हरी मिर्च दो तीन कटी हुई और इसे अच्छी तरह से चला लेंगे। सभी मसाले हम अच्छी तरह से एक दो मिनट के लिए भूनेंगे और डालेंगे अब इसमें हम प्याज दो मीडियम साइज़ के लिए थे हमने जो, और इसे भी हम सभी मसालों के साथ चला लेंगे इसी तरह से। हमें इसी तरह से मसाले चलाते रहना है और साथ में डालेंगे अब इसमें हम शिमला मिर्च और इसे भी हम दो तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से भूनेंगे। शिमला मिर्च को भी साथ में सभी मसालों को साथ एक साथ भून कर ले लेंगे हम। देखिए दो तीन मिनट हमारे हो चुके हैं इसे भूनते को। दो से तीन मिनट हमारे हो चुके हैं, हमें बस इतना ही भूनना है और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और साथ में डालेंगे आधा चम्मच देगी लाल मिर्च। हमने तीखी वाली लाल मिर्च नहीं यूज़ की है क्योंकि हमने हरी मिर्च भी ऐड की है और चिली फ्लेक्स भी ऐड किया है, काली मिर्च भी हमने ऐड करनी है, इसलिए हमने दूसरी मिर्च का नहीं इस्तेमाल किया। और आधा चम्मच डालेंगे हम काली मिर्च। सभी मसालों को हमने धीमी आंच पर फ्राई किया है और अच्छी तरह से हम कर लेंगे मिक्स सभी मसालों को। और इसे हम कुछ सेकंड के लिए इसी तरह से मिक्स कर लेंगे कि ताकि जो मसाले आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। और सभी पीसों को हम फिर एक बार से फिर फ्राई करेंगे। पहले हमने हाफ फ्राई किए थे, अब दोबारा फिर फ्राई करके ले लेंगे। ये देखिए सभी पीस हमने फ्राई करके निकाल लिए एक छन्नी में, ताकि जो हमारा ऑयल है फालतू का निकल जाए, ज़्यादा ऑयली ऑयली ना लगे हमें ये खाने में। और इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे। इसे आप ऐसे भी खा सकते हो। चलो मसाला हम देख लेते हैं। मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका। अब इसमें हम थोड़ी सी सॉस ऐड करेंगे और इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए सबसे पहले हम डालेंगे इसमें टोमेटो सॉस।
और साथ में डालेंगे हम विनेगर थोड़े से खट्टी मीठी बनाने के लिए। और ऐड करेंगे थोड़ी सी सोया सॉस। सोया सॉस आपको पसंद है तो आप डालें, नहीं पसंद है तो मत डालें। और अच्छी तरह से हम करेंगे मिक्स। हाँ और हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। मुझे पसंद थी, इसलिए मैंने सोया सॉस ऐड की है। और अब इसमें ऐड करेंगे हम चिकन के पीस और अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। और अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे अरारोट का घोल। और इसमें थोड़ा सा गाढ़ापन लाने के लिए हम डालेंगे अरारोट का घोल। और अब इसमें हम डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ और इसे हम अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। ये देखिए, ये देखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में उतनी स्वाद है। और इसे हम दो मिनट के लिए अच्छी तरह से इसी तरह से चला लेंगे ताकि जो मसाले आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और इसे अब हम एक बाउल में निकालेंगे। दो से तीन मिनट हमारे हो चुके हैं इसे चलाते चलाते। Chilli chicken बनकर हमारा तैयार है, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार है। मेरे इस तरीके से आप भी ट्राई कीजिएगा, आपको बिल्कुल बाज़ार जैसा टेस्ट घर पर ही मिलेगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं फिर मिलूँगी आपको एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।